Hello everyone, welcome to PharmaRocks YouTube channel. PharmaRocks के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। In today's video lecture we will study in detail about the calcium channel blockers. तो फार्माकोलॉजी के अंदर जो मेडिकेशन है CALCIUM CHANNEL BLOCKERS की, जिसके कुछ एग्जांपल यहाँ पे हम देख सकते हैं मार्केटेड फॉर्मुलेशंस की, NIFEDIPINE के आप सस्टेन रिलीज टैबलेट यहाँ पे देख सकते हैं, एज वेल एज DILTIAZEM के टैबलेट्स है, VERAPAMIL है, यहाँ पे एटेनोलॉल के मार्केटेड फॉर्मुलेशंस देख रहे हैं, एंड AMLODIPINE एंड एटेनोलॉल का कॉम्बिनेशन भी यहाँ पे जो हम देख रहे हैं। तो ये मेडिकेशंस फार्माकोलॉजिकली हम देखें तो CALCIUM CHANNEL BLOCKER क्लास के मेडिकेशंस जो है वो कहे जाते हैं। तो ये मेडिकेशंस के यूजेस के बारे में हम स्टडी करेंगे, फिर what are the side effects of this medications, किस तरह से ये काम करती है, मतलब कि उनके मैकेनिज्म ऑफ एक्शन, उसका डिटेल फार्माकोलॉजिकल क्लासिफिकेशन और उसके इंडिकेशंस, कॉन्ट्रा इंडिकेशंस वगैरह के बारे में हम ये वीडियो लेक्चर के अंदर स्टडी करेंगे। तो expert lecture by Amar sir, Mister Amar M Raval, assistant professor, founder of PharmaRocks. Thank you friends for being a one lakh family of PharmaRocks. Updated रहिए फार्मा नॉलेज के साथ, एक्सेस करिए study material, test series and video lecture on F PharmaRocks. तो अगर आपके पास एंड्रॉयड फ़ोन है तो गूगल प्ले स्टोर पर से आपको डाउनलोड करिए, और अगर आपके पास आईफोन है तो ऐप स्टोर पर से भी आपको डाउनलोड कर सकते हैं। लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको दे दी है, एज वेल एज आपको कोई भी क्वेरी हो तो ये नंबर पे हमें व्हाट्सएप जो है वो कर सकते हैं। तो ज़रूर से डाउनलोड करिए PharmaRocks और एक्सेस करिए test series, study material and video lecture. तो सबसे पहले समझिए डेफिनेशंस के बारे में कि what is the definition of a calcium channel blockers. तो calcium channel blockers are the class of medications which lower the blood pressure and treat other conditions such as chest pain and irregular heartbeat. तो ये पॉइंट एक समझना जरूरी है कि ये मेडिकेशंस का जो अब हम स्टडी करते हैं तो उसके स्टडीज़ पर से हमें ये पता चलता है कि ये मेडिकेशंस क्या करती है, आपका ब्लड प्रेशर जो है वो रिड्यूस करती है। तो यहाँ पे एक पॉइंट खास समझिए कि ऐसे मेडिकेशंस के लोअर करते हैं ब्लड प्रेशर, तो यहाँ से आपको एक चीज़ याद रखनी है कि लोअर ब्लड प्रेशर को लोअर करने की ज़रूरत कब पड़ती है कि जब किसी का ब्लड प्रेशर हाई हो जाता हो। लाइक यहाँ पे हम देख रहे हैं कि 120 80 that is the normal blood pressure. 120 80 हमें पता है कि systolic 120 and diastolic 80 mmHg जब होता है तो वो ब्लड प्रेशर हम नॉर्मल कहते हैं। बट जब उससे इंक्रीज होता है तो वो कंडीशन को हम कहते हैं हाइपरटेंशन। वो कंडीशन को हम कहते हैं हाइपरटेंशन या फिर high blood pressure. High blood pressure की जिसको हम हाई बीपी भी कहते हैं। तो ये मेडिकेशंस जो है यहाँ पे हम ट्राई कर सकते हैं कि जब किसी पर्सन का ब्लड प्रेशर काफ़ी हाई हो जाता हो तो उस वक्त वो ब्लड प्रेशर को कंट्रोल में करने के लिए, लोअर करके फिर से नॉर्मल की रेंज में लाने के लिए हम CALCIUM CHANNEL BLOCKERS मेडिकेशंस जो है वो पेशेंट को दे सकते हैं। फिर देखिए तो calcium channel blockers lower the blood pressure by preventing calcium from entering the cells of heart and arteries. तो ये है उसका मेन कॉन्सेप्ट। यहाँ पे भी क्या करता है तो लोअर कैसे करता है ब्लड प्रेशर, तो प्रिवेंट करता है कैल्शियम को entering into the cells of the heart and arteries. कि जो हमारा हार्ट है प्लस हमारी जो आर्टरीज आर्टरीज है वहाँ पे जब ये कैल्शियम जो है एक आप हम जानते हैं कि कैल्शियम एक टाइप का एलिमेंट है। तो जैसे अलग अलग एलिमेंट्स होते हैं लाइक सोडियम है, पोटासियम है, आयरन है, वैसे ही कैल्शियम एक एलिमेंट है कि जो हमारे बॉडी के अंदर प्रेजेंट होता है। तो ये कैल्शियम की जो एंट्री होती है in the cells of heart and arteries, तो उसकी एंट्री को क्या करता है वो ब्लॉक करता है, प्रिवेंट करता है, जिसके कारण ब्लड प्रेशर जो है वो हमारा लोअर रहता है। तो इसी के साथ साथ जो कंडीशन है कि इरेगुलर हार्ट बीट्स होते हैं किसको, कि जिसको हम कहते हैं कार्डियक अरिथमिया की कंडीशन, एज वेल एज जो चेस्ट पेन की जिसको हम कहते हैं एंजाइना पेक्टोरिस। तो ये सब कंडीशन को ट्रीट करने के लिए CALCIUM CHANNEL BLOCKERS के मेडिकेशंस हम यूज़ करते हैं। आगे सीखते हैं ये मेडिकेशंस के बारे में। तो अब एक लिस्ट जान लेते हैं कि कौन से कौन से मेडिकेशंस CALCIUM CHANNEL BLOCKERS के अंदर एंटर होते हैं और यहाँ पे उनके आप मार्केटेड फार्मूलेशंस भी देख सकते हैं।
तो these are the prescription only medications. यहाँ पे देखिए सभी के ऊपर यहाँ पे आर एक्स लिखा हुआ है। तो आर एक्स का मतलब तो आप सभी को पता ही है कि that are the meaning that is prescription only medications के प्रॉपर प्रिस्क्रिप्शंस के साथ ही ये मेडिकेशंस पेशेंट को दी जाती है। तो उसके एग्जाम्पल है VERAPAMIL है, DILTIAZEM है, NIFEDIPINE, FELODIPINE, AMLODIPINE, NITRENDIPINE and LACIDIPINE. तो कुछ मेडिकेशंस के पीछे ये डिपिन लगते हैं, वो आप नोटिस करो। और ये VERAPAMIL और DILTIAZEM दोनों को भी अच्छे से आपको याद रखना है। तो ये मेडिकेशंस जो कॉमन लिस्ट है CALCIUM CHANNEL BLOCKERS का। अब फार्माकोलॉजिकल क्लासिफिकेशंस देखें हम बेस्ड ऑन their effects, कि इफेक्ट्स के बेसिस पे जब हम उसका फार्माकोलॉजिकल क्लासिफिकेशन करते हैं तो उसके टोटल थ्री क्लासेस है। यहाँ पे देखिए total three classes based on their effect, कि जो फार्माकोलॉजिकल इफेक्ट्स होती है उसके बेसिस पे ये मेडिकेशंस टोटल तीन क्लास के अंदर डिवाइड होती है। First class that is dihydropyridines. Dihydropyridines they are potent vasodilators. Vasodilators मतलब कि जो हमारे ब्लड वेसल्स होती है उनको डायलेट करते हैं और डायलेट करते हैं उसके कारण जो ब्लड प्रेशर जो है वो रिड्यूस करती है। किसी से समझिए कि डाय डायलेटर का काम क्या है कि पहले जो ब्लड प्रेशर ऐसे जो ब्लड वेसल आप देखिए कि ये हम समझते हैं एक ब्लड वेसल के एग्जाम्पल से कि जब उसका डायमीटर इतना होता है और जब उसको हम डायलेट करते तो उसका डायमीटर थोड़ा इंक्रीज होता है समझो। तो ये डायमीटर जो है वो स्मॉल डायमीटर होती थोड़ा, और वो समझो कि इसको डायलेट करने के बाद स्मॉल में से थोड़ा इंक्रीज होकर मीडियम होता है। तो जब ब्लड इस ये वाले में से फ्लो होता होगा और ये वाले में, तो आप देखिए कि जैसे फिजिक्स के तौर से भी आप समझो कि कॉन्सेप्ट समझो कि जब पाइप के डायमीटर्स हम बदल देते हैं कि आप जब स्मॉल पाइप यूज़ करो और मीडियम पाइप यूज़ करो तो यहाँ पे जो है वो प्रेशर ज़्यादा होता है, हाई प्रेशर। बट जब उसको हम डायलेट कर देते हैं, मतलब कि उसका डायमीटर थोड़ा इंक्रीज हो जाता है, तो प्रेशर जो है वो हो जाएगा लो, क्योंकि आपने जो पंप से प्रेशर सेट किया है वो ये डायमीटर के लिए परफेक्ट था। बट समझो कि थोड़ा सा डायलेट हो जाता है तो प्रेशर तो आपने जो रखा था वो अब डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा, जिसके कारण फिजिक्स के कॉन्सेप्ट के अकॉर्डिंग टू प्रेशर जो है वो लो होता है। इसलिए ये मेडिकेशंस जो है वो क्या करते हैं कि वासोडायलेटर्स इफेक्ट दिखाती है, जिसके कारण जब ये मेडिकेशंस देते हैं तो ब्लड प्रेशर पेशेंट का होता है रिड्यूस, ब्लड प्रेशर करती है ये रिड्यूस, या फिर जो हम कहते हैं कि ब्लड प्रेशर को लोअर करती है। तो ये कॉन्सेप्ट है Dihydropyridines का, और उसके एग्जाम्पल्स हम देखें तो वाइडली यूज होने वाले Dihydropyridines क्लास हम देखते हैं that are NIFEDIPINE है। उसके अलावा आप देखो तो NITRENDIPINE करके भी मेडिकेशंस है, then AMLODIPINE है, LACIDIPINE, FELODIPINE. तो ये जितनी भी डिपिन वाली है आप देखो सभी के पीछे स्पेलिंग्स के अंदर डिपिन है कि NIFEDIPINE देखो आप, NITRENDIPINE, AMLODIPINE, LACIDIPINE, FELODIPINE, तो ये सभी Dihydropyridines क्लास के मेडिकेशंस एंड पोटेंट वासोडायलेटर्स की जो क्या करती है, लोअर द ब्लड प्रेशर। तो ये कॉन्सेप्ट आपको अब भूलना नहीं होगा, अच्छे से आपको याद रह जाएगा। सेकंड पॉइंट समझिए, that is phenylalkylamines class के मेडिकेशंस की जो है potent myocardial depressant, potent myocardial depressants. तो ये मेडिकेशंस है VERAPAMIL एंड गैलोपामिल। दो पामिल वाली जो हम मेडिकेशंस देखते हैं तो they are phenylalkylamine की जो मायोकार्डियल डिप्रेसेंट का काम करती है। तीसरा जो क्लास है वो है Benzothiazepine, Benzothiazepine that are DILTIAZEM, that is DILTIAZEM that is moderate vasodilator and myocardial depressant. तो जो DILTIAZEM है उसके पास दोनों इफेक्ट्स अवेलेबल है कि वासोडायलेटर इफेक्ट भी है, वो मॉडरेट, पोटेंट नहीं है, मॉडरेट है। फर्स्ट जो क्लास है Dihydropyridines, they are potent vasodilator, जबकि ये है मॉडरेट एंड मायोकार्डियल डिप्रेशन भी दोनों जो है वो मॉडरेट है, जबकि यहाँ पे VERAPAMIL जो है वो पोटेंट मायोकार्डियल डिप्रेसेंट है, जबकि Benzothiazepine क्लास का जो DILTIAZEM है वो moderate vasodilator as well as moderate myocardial depression class की ड्रग है। तो ये पॉइंट आपके लिए वेरी वेरी मोस्ट आईएमपी।
Very very most IMP point है आपके लिए कि जो एग्जामिनेशन के लिए आपको अच्छे से याद रखना है। तो ये है CALCIUM CHANNEL BLOCKERS का प्रॉपर फार्माकोलॉजिकल क्लासिफिकेशन। तो उसके मैकेनिज्म आप समझिए तो these are the prescription medication that relax the blood vessels. ये समझिए क्या करती है, रिलैक्स करती है ब्लड वेसल्स को। कि अभी जो मैंने पाइप का एग्जांपल दिया कि पहले ऐसे कॉन्ट्रैक्शन की कंडीशन में थी, तो उसको थोड़ा समझो कि हम तो उसको थोड़ा समझो कि हम डायलेट करवाते हैं, तो इस तरह से ये ब्लड वेसल कॉन्ट्रैक्शन में से हो जाएगी रिलैक्स के पोजीशन में। तो ये है उसका first important point for mechanism of action. These are the prescription medication. इसीलिए इनके जो लेबलिंग्स होते हैं उसके ऊपर आप देखते हैं कि आर एक्स ओनली लिखा होता है। आर एक्स ओनली लिखने के पीछे का जो रीज़न यही है कि प्रिस्क्रिप्शन मेडिकेशंस रिलैक्स करती है ब्लड वेसल और इंक्रीज करती है supply of blood and oxygen to the heart while also reducing the heart's workload. तो ये पॉइंट आपका क्लियर हो गया। सेकंड पॉइंट समझिए कि कितने टाइम में ये अपना काम करना स्टार्ट कर देती है। तो calcium channel blockers start working within two to four hours of taking of the first dose, but it can take three to four weeks for the full effect to kick in. कि जब आप कोई पेशेंट की ट्रीटमेंट कर रहे हैं तो जब उसको फर्स्ट DOSE हम देते हैं तो टू टू फोर आवर्स लगते हैं जो है उसकी इफेक्ट स्टार्ट होने में, एंड मिनिमम तीन से लेकर चार वीक के कोर्स के अंदर जो है वो पेशेंट की ट्रीटमेंट जो है वो हो जाती है। और समझो कि परमानेंट किसी का ब्लड प्रेशर हाई रहता है तो उस वक्त भी रेगुलर जो हाइपरटेंशन के जो पेशेंट होते हैं वो ये मेडिकेशंस लेते हैं। शुरुआत में लोअर DOSE से दिए जाते हैं और रेगुलर डायग्नोसिस के बाद उनका जो है वो DOSE ज़रूरत पड़े तो इंक्रीज़ किया जाता है और ज़रूरत पड़े तो DOSE डिक्रीज़ भी कर सकते हैं। तो रेगुलरली वो तो चेकअप की बात है कि पेशेंट का चेकअप करने के बाद, प्रॉपर डायग्नोसिस करने के बाद ही वो डिसीजन जो है वो हम ले सकते हैं। बट अभी जो हम थियोरेटिकल कॉन्सेप्ट को समझे तो मिनिमम टू टू फोर आवर्स जो है वो, वो लेता है अपनी इफेक्ट्स दिखाने के अंदर। तो calcium channel blocker start working within two to four hours of taking the first dose. In some cases such as amlodipine, taking the medication at night.
कि AMLODIPINE जो है वो ज़्यादातर ऐसा प्रेफर किया जाता है कि वो पेशेंट रात को ले, and it could reduce your blood pressure more than taking in the morning. कि और रात के दिन के कंपेयर में जब उसको रात को लेते हैं आप तो वो आपका ब्लड प्रेशर ज़्यादा अच्छे से कंट्रोल करता है। तो AMLODIPINE taking the medication at night could reduce your blood pressure more than taking in the morning. कि मॉर्निंग में लेने के कंपेयर में जब रात को लेते हैं तो वो ब्लड प्रेशर जो है वो ज़्यादा रिड्यूस करता है। तो यहाँ पे पॉजिटिव थिंग यहाँ पे पॉइंट भी है ये, as well as negative point भी है कि समझो कि किसी का ब्लड प्रेशर स्टेज वन में ही है कि ज़्यादा हाइपर नहीं है, बॉर्डर लाइन पे है, और उस वक्त समझो कि ये मेडिकेशन रात में लेगा तो अर्ली मॉर्निंग उसका ब्लड प्रेशर काफ़ी लो भी हो सकता है। तो उस केसेस में उनको मॉर्निंग में देने की ही एडवाइस देनी चाहिए। और जिनका ब्लड प्रेशर काफ़ी हाई एलिवेटेड हो जाता है तो वो पेशेंट समझो कि रात में ले तो मॉर्निंग तक उनका जो ब्लड प्रेशर नॉर्मल में हो। तो ये ज़रूरी है कि कौन सी मेडिकेशंस किस तरह से दी जाए, वो यहाँ पे मेन पॉइंट है। तो यहाँ पे उसके मैकेनिज्म ऑफ एक्शंस के बारे में हमने सीखा। तो ये मेडिकेशंस कौन से चैनल को ब्लॉक करती है और कौन से एरिया को। तो these are the drug that block L type voltage gated calcium channel. कि कैल्शियम चैनल्स की तो बात होती है, बट कौन से टाइप की कैल्शियम चैनल, तो block the L type of voltage gated calcium channel. तो ये आपके लिए एमसीक्यू पिन पॉइंट बन सकता है कि calcium channel blockers block the which type of voltage gated calcium channel. तो आपको तो पता है कि ये कैल्शियम चैनल को तो ब्लॉक करते ही है, बट ये पॉइंट आपके लिए खास नया है कि एल टाइप के वोल्टेज गेटेड कैल्शियम चैनल को ब्लॉक करती है, present in blood vessels and heart. कि जो हमारे हार्ट के सेल्स देखे एज वेल एज जो ब्लड वेसल्स होती है वहाँ पे ये प्रेजेंट होते हैं और उसको ये ब्लॉक करती है। Calcium channel blockers lower your blood pressure by preventing the calcium from entering into the cell of heart and arteries. तो आर्टरीज के अंदर जब ये कैल्शियम एंटर होता है तो वो क्या करता है, आपका ब्लड प्रेशर जो है वो इंक्रीज करता है। बट समझो कि ये कैल्शियम को ही एंटर होने से हम ब्लॉक कर दे तो ब्लड प्रेशर इंक्रीज होने के बजाय ब्लड प्रेशर डिक्रीज होगा। तो ये है main mechanism of calcium channel blockers. तो calcium cause the heart and arteries to contract more strongly. तो जो क्या होता है यहाँ पे कॉन्सेप्ट की जो कैल्शियम समझो कि एंटर होता है, हम यहाँ पे ज़्यादा एकदम सिंपली समझेंगे ये पॉइंट को कि समझो कि ये आपके ब्लड वेसल्स का कोई सेल है और यहाँ पे बाहर की ओर है कैल्शियम। तो ये कैल्शियम समझो कि उसके अंदर एंटर हो जाता है, तो C A plus two enter यहाँ पे हो गया अंदर। तो ये क्या करेगा, ये जो सेल है या फिर वो टिश्यू है उसका क्या करेगा, कॉन्ट्रैक्शन करवाएगा, क्योंकि उसका जो कैरेक्टरिस्टिक्स है उसके अकॉर्डिंग टू जितने कैल्शियम यहाँ पे ज़्यादा जमा होंगे उतना वो कराएगा अपना कॉन्ट्रैक्शंस की, जिसके कारण जो हार्ट है या फिर आर्टरीज जो है उनको कॉन्ट्रैक्ट करेगा, कॉन्ट्रैक्शन करवाएगा। और कॉन्ट्रैक्शन करवाने के कारण क्या होता है, ब्लड प्रेशर जो है वो इंक्रीज होता है। तो अब आप क्या करते हैं, और ये जो जिस एंट्री से, जिस पाथवे से ये जो एंटर होते हैं वो होता है ब्लॉक, सॉरी वो होता है L type voltage gated calcium channel. तो जो एल टाइप का समझो कि यहाँ पे CALCIUM CHANNEL जो है वोल्टेज गेटेड, तो ये एल टाइप का CALCIUM CHANNEL जो है वोल्टेज गेटेड CALCIUM CHANNEL कि वहाँ से ये जो कैल्शियम ये सेल के अंदर कर रहा है, एंट्रेंस, एंटर, एंट्रेंस कर रहा है, एंटर कर रहा है और उसका कर रहा है कॉन्ट्रैक्शन। तो आप अब क्या कर रहे हैं कि यहाँ के इसको ही ब्लॉक कर देते हैं। तो ये जो मेडिकेशन है वो कैल्शियम की ये जो यहाँ पे एल टाइप चैनल था वोल्टेज गेटेड उसको कर दिया, उसके ने ब्लॉक कर दिया। तो ये ब्लॉक होने के कारण क्या होगा कि ऊपर जो कॉन्ट्रैक्शन होता था उसके जगह हो जाएगा रिलैक्सेशन, और रिलैक्सेशन का मतलब दूसरे टर्म में हम लिख सकते हैं that is the dilation.
कि कैल्शियम कम हो जाएगा तो ऑटोमेटिकली ये जो डायलेशन होने लगेगा कि जो कैल्शियम के कारण कॉन्ट्रैक्शन हुआ था वो अब कैल्शियम रिड्यूस होगा, तो कैल्शियम के रिड्यूस होने के कारण डायलेशन होगा, और डायलेशन होगा कि जो का होगा तो ये जो ब्लड प्रेशर इंक्रीज हुआ था वो अब यहाँ पे ब्लड प्रेशर होगा डिक्रीज। तो ये एक सिंपल मैकेनिज्म है। कई बार आप ये जो पॉइंट है वो काफ़ी स्ट्रेस लेकर समझते हैं, या फिर आप इस तरह से तैयारी करते हैं कि जैसे आप कोई आ, आपको मूड ना हो इस तरह से आप पढ़ते हो कि आपको ऐसा लगे कि ये टॉपिक काफ़ी हार्ड है। बट जब आप ये ऐसे सिंपली समझते हैं किसी पॉइंट्स को तो इजीली आपका जो कॉन्सेप्ट है कि what is the mechanism of action, what is the mode of action behind this calcium channel blockers, तो ये कॉन्सेप्ट मुझे लगता है आपका शायद अच्छे से यहाँ पे क्लियर हो गया होगा कि कैल्शियम की जो कॉन्ट्रैक्शंस के लिए रिस्पॉन्सिबल है कि वो जब समझो कि आपके हार्ट या फिर आर्टरीज के अंदर एंटर हो जाता है और कौन से पाथवे से एंटर होता है, तो ये L type voltage gated channel से एंटर होते हैं। तो ये मेडिकेशंस ये पाथवे को ही ब्लॉक कर देती है, तो ये ब्लॉक होने से आगे कैल्शियम नहीं जा पाएगा और कैल्शियम ऑटोमेटिकली जब ये सेल के अंदर रिड्यूस होता जाएगा, उसकी अमाउंट रिड्यूस होती जाएगी, then automatically there will be a contraction से reverse condition relaxation dilation lead to lower of your blood pressure. So this is the simple mechanism of action of calcium channel blockers. So by blocking the calcium, calcium channel blockers allow blood vessels to relax and open. कि जो पहले कॉन्ट्रैक्ट हो गया था, उसका कॉन्ट्रैक्शन हुआ था, वो अब यहाँ पे हो गई रिलैक्स। तो यहाँ पे भी एक चार्ट है, उसके थ्रू भी आप समझ सकते हैं ये पॉइंट्स को, कि यहाँ पे मैं एक शॉर्ट में आपको समझा देता हूँ कि आपके ये मेडिकेशंस CALCIUM CHANNEL BLOCKERS क्या करती है, इंट्रासेल्यूलर कैल्शियम इन्फ्लक्स को कर देती है इनहिबिशन, जिसके कारण यहाँ पे तीन कंडीशन हम सोचते हैं, वन, टू एंड थ्री। तो यहाँ पे क्या करते हैं ये कि वास्कुलर एसएमसी कॉन्ट्रैक्शन जो है वो इनहिबिट हो गया, जिसके कारण पेरिफेरल वेसल्स का डायलेशन हुआ, उसके कारण पेरिफेरल वास्कुलर रेजिस्टेंस डिक्रीज हुआ और जिसके कारण ब्लड प्रेशर डिक्रीज हुआ, जिसके कारण हम उनको हाइपरटेंशन के ट्रीटमेंट में यूज करते हैं। सेकंड कंडीशंस के अकॉर्डिंग, क्योंकि जब कोरोनरी आर्टरी डायलेशन होता है, oxygen consumption and in myocardium decrease होता है, ऑक्सीजन कंजप्शन इंक्रीज करते हैं और इन मायोकार्डियम डिक्रीज होता है, कोरोनरी ब्लड फ्लो इंक्रीज होता है, ऑक्सीजन सप्लाई इन मायोकार्डियम वो इंक्रीज हुआ। तो जिसके कारण क्या होता है, एंजाइना के ट्रीटमेंट की जो चेस्ट पेन की कंडीशन है उसके अंदर ये इफ़ेक्टिव साबित होते हैं। और तीसरा, आईसीएस एक्साइटमेंट को डिक्रीज करती है, साइनस नोड की ऑटोमेटिसिटी को डिक्रीज करती है कि जब कैल्शियम वहाँ पे कम जाता है तो ऑटोमेटिकली वो जो है उनकी एक्टिविटी डिक्रीज होती है। एट्रियोवेंट्रिकुलर नोड का एक्साइटेशन कंडक्शन डिक्रीज होता है, because excitation में तभी होते हैं कि जब कैल्शियम उनको ज़्यादा अमाउंट में मिलता है, पर जब कैल्शियम आप उसको लोअर करवा देते हैं तो ऑटोमेटिकली एक्साइटमेंट में से वो रिलैक्सेशंस में चले जाते हैं और एक्साइटमेंट के कारण समझे कि हार्ट बीट्स इंक्रीज हो रहे हैं, तो उनको आप रेगुलर कर सकते हैं बाय यूजिंग this medications की जो अरिथमिया के ट्रीटमेंट में हम यूज़ करते हैं। तो जब हमने सेपरेट लेक्चर्स बने थे कि हाइपरटेंशन के भी आपने लेक्चर्स देखे होंगे PHARMAROCKS के, एंजाइना चेस्ट पेन के लिए भी आपने देखा होगा कि नाइट्रोग्लिसरीन के टैबलेट्स, तो वहाँ पे नाइट्रोग्लिसरीन तो सबलिंगुअल टैबलेट है कि जो इमरजेंसी में लेता है, बट रेगुलरली जब पेशेंट को ऐसे प्रॉब्लम्स होते हैं तो CALCIUM CHANNEL BLOCKERS भी उसको हम देते हैं। और third that is cardiac arrhythmia की जो इरेगुलर हार्ट बीट्स वाला जो लेक्चर था उसमें आपने देखा होगा कि ट्रीटमेंट का जो एक ऑप्शन था कि CALCIUM CHANNEL BLOCKERS मेडिकेशंस भी यहाँ पे यूज़ होते हैं। तो ये था डिटेल उसका मैकेनिज्म एंड वर्किंग। अब जानते हैं उसका यूज़। तो CALCIUM CHANNEL BLOCKERS are widely use and effective treatment for hypertension and angina, कि जो हम एंजाइना पेक्टोरिस कहते हैं कि यहाँ पे जो पेशेंट को ये चेस्ट पेन हम देख रहे हैं कि जिसको हम कहते हैं एंजाइना, तो ऐसे पेशेंट की ट्रीटमेंट के लिए ये मेडिकेशंस यूज़ करते हैं। मैकेनिज्म से आपको पता चला कि ये लोअर करती है ब्लड प्रेशर। तो जब पेशेंट को हाई बीपी का प्रॉब्लम होता है, हाई ब्लड प्रेशर, तो ऐसे पेशेंट को हम ये मेडिकेशंस देते कि जिनका ब्लड प्रेशर रहता है हाई, इंक्रीज होता है, तो वो ब्लड प्रेशर को रेगुलर करने के लिए हम ये मेडिकेशंस प्रिस्क्राइब करते हैं। एज वेल एज जो इरेगुलर हार्ट बीट्स की जो कार्डियक अरिथमिया की जो हम बात करते हैं वो पेशेंट भी यूज़ करते हैं। बट यहाँ पे जो सेफ्टी की हम बात करें एक तो several studies has raised the question about their safety and suggesting that calcium channel blockers can increase the rate of myocardial infarction.
and cause the death particularly in patient with heart disease. कि जो हार्ट अटैक जो पेशेंट को कई बार आते हैं, बराबर, तो ये ऐसे पेशेंट की जिनको काफ़ी सीवियर हार्ट डिसीज का प्रॉब्लम है, तो ऐसे पेशेंट्स को ये मेडिकेशंस जो है वो हम नहीं देते कि जो स्पेशली हार्ट की प्रॉब्लम जिनको ज़्यादा है और उसमें भी जो मायोकार्डियल इन्फ्रेक्शन के जो पेशेंट्स होते हैं, तो ऐसे पेशेंट को तो गलती से भी CALCIUM CHANNEL BLOCKERS जो है वो नहीं देनी चाहिए, because उनके कारण क्या होता है कि रेट इंक्रीज हो सकता है मायोकार्डियल इन्फ्रेक्शन का और जिसके कारण पेशेंट की डेथ भी हो सकती है। तो ये पॉइंट आपको ज़रूर से रिकॉर्ड बुक के अंदर अच्छे से नोट डाउन करना है। फिर समझिए उसके इंडिकेशंस। तो इंडिकेशंस के लिए हमने कि आपके लिए एक शॉर्ट फॉर्म बनाया है कि what are the indications of calcium channel blockers. तो कार्डियोवास्कुलर इंडिकेशंस इंक्लूड्स द चश्मा, कि यहाँ पे जो आप चश्मा देख रहे हैं, स्पेक्टिकल्स देख रहे हैं, तो उसको हिंदी में हम चश्मा कहते हैं। चश्मा एंड दूसरा वर्ड याद रखना है आपको एसआरपी। तो इंडिकेशंस देख लीजिए। सबसे पहले चश्मा के अंदर सी जो है वो है coronary spasm, H means hypertension, A that means angina pectoris, S it means supraventricular dysrhythmias, M that means migraine headaches and A that means atrial flutter. तो यहाँ पे कंप्लीट होता है आपका spelling C H A S M A, that means the चश्मा। तो ये एक आप शॉर्ट फॉर्म याद रख सकते हैं कि जिससे उसके इंडिकेशंस आपको अच्छे से याद हो जाए। तो ये एक ट्रिक से भी आप उनको याद कर सकते हैं। सेकंड जो एसआरपी की हम बात करते हैं, S means sub arachnoid haemorrhage के अंदर, R means Raynaud phenomenon and P means pulmonary hypertension. तो चश्मा एंड एसआरपी ये मिनोमिक्स जो हम कहे, शॉर्ट फॉर्म्स जो कहे, वो आप अच्छे से याद रखेंगे जिससे इसके इंडिकेशंस आपको याद रह जाएंगे। इंडिकेशंस के बाद हम बात करें कॉन्ट्रा इंडिकेशंस की। तो calcium channel blockers are antagonist, calcium channel antagonist are also contraindicated in patient with Known hypersensitivity to the drug और इट्स कंपोनेंट्स, कि समझो कि किसी को कैल्शियम चैनल ब्लॉकर से हाइपर सेंसिटिविटी है, कि फॉर एग्जांपल कि कोई पेशेंट समझे कि कैल्शियम चैनल ब्लॉकर आपने दिया तो हाइपर सेंसिटिव रिएक्शंस के तौर पे उसको हो गई समझो कि किसी भी टाइप की एलर्जी, और एलर्जी के अंदर उसके स्किन ऊपर हो गए रैशेस। तो उससे इंडिकेट ये हुआ कि जब आप कैल्शियम चैनल ब्लॉकर्स उसको देते हैं तो उसको ये हाइपर सेंसिटिविटी हो जाती है, तो उस वक्त हम ये मेडिकेशंस उनको नहीं देंगे, because कि ये आपको पता चला कि उनको हाइपर सेंसिटिविटी है ऑफ दिस मेडिकेशन। फिर जो है कि सिक साइनस सिंड्रोम जो हम कहते हैं, सिक साइनस सिंड्रोम की जो एसए नोड रिलेटेड जो सिंड्रोम है कि जिसके अंदर डिसऑर्गेनाइज इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स जो है वो प्रोड्यूस होते हैं, तो ऐसे पेशेंट को हमें कभी भी कैल्शियम चैनल ब्लॉकर्स नहीं देने चाहिए, बिकॉज उससे, अ, जो डीऑर्गेनाइज इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स है वो कंडीशन और ज़्यादा इंक्रीज हो सकती है। Except in patient with artificial pacemaker. समझे कि किसका पेसमेकर आर्टिफिशियल है तो उस वक्त तो ये कोई प्रॉब्लम है ही नहीं, बट जब नेचुरल पेसमेकर है कि जो एसए नोड जो हम कहते हैं, तो उसके रिलेटेड जब पेशेंट को प्रॉब्लम हो तो कैल्शियम चैनल ब्लॉकर्स जो है वो हमें नहीं देने चाहिए। देन सीवियर हाइपोटेंशन के पेशेंट, हाइपोटेंशन मतलब कि लो ब्लड प्रेशर वाले पेशेंट, तो यहाँ पे एक गलती नहीं होनी चाहिए कि जो पेशेंट्स लो ब्लड प्रेशर वाले हैं उनको हम ये मेडिकेशंस नहीं दे सकते, बिकॉज ये मेडिकेशन लो बीपी को और ज़्यादा लो कर देगी और काफ़ी लो हो जाएगा ब्लड प्रेशर तो पेशेंट कोमा में भी जा सकता है या फिर उसकी डेथ हो सकती है। तो ये खास आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट है एक्यूट मायोकार्डियल इन्फ्रेक्शन की जो मेडिकल टर्म है ऑफ हार्ट अटैक, कि जो हार्ट अटैक आते हैं तो उसके लिए जो मेडिकल टर्म हम कहें एक्यूट मायोकार्डियल इन्फ्रेक्शन, तो ये जो पेशेंट होते हैं हार्ट अटैक के या फिर एक्यूट मायोकार्डियल इन्फ्रेक्शन के, उनके लिए कैल्शियम चैनल ब्लॉकर्स कॉन्ट्रा इंडिकेशंस के लिस्ट में होते हैं। एंड पल्मोनरी कंजेशंस के पेशेंट, पल्मोनरी कंजेशन, तो ये आपके लिए most important topic as well as हम कहें पिन पॉइंट कि यहाँ से एमसीक्यू भी पूछा जा सकता है, वाइवा के लिए थियरी का है, तो सभी टाइप के क्वेश्चंस के लिए ये पॉइंट आपके लिए वेरी वेरी मोस्ट आईएमपी है।
नेक्स्ट सीखिए अब उसके साइड इफ़ेक्ट्स भी सीखना ज़रूरी है। तो साइड इफ़ेक्ट के तौर पे पेशेंट को हार्ट बीट उसके इंक्रीज हो सकते हैं, फास्ट हार्ट बीट कि जिसको हम कहते हैं कंडीशन ऑफ ए पाल्पिटेशंस, कि जो मेडिकल टर्म जो हम कहें दैट इज द पाल्पिटेशन, कि जो फास्ट हार्ट बीट हो जाते हैं। फिर कॉन्स्टिपेशन की कंडीशन, कि यहाँ पे जो हम डायग्राम में देख रहे हैं उसके अकॉर्डिंग टू पेशेंट को ये मेडिकेशंस लेने से कॉन्स्टिपेशन हो सकता है। Third that is the dizziness, कि पेशेंट को डिजीनेस एज वेल एज दूसरी कंडीशन का है तो फटीग जैसी कंडीशन की जब थकान जो होती है वो हो सकता है। देन फ्लशिंग कंडीशन डेवलप हो सकती है, हेडेक हो सकता है कि जो हम हेडेक जो पेन कहते हैं हेडेक हेड के अंदर, तो हेडेक हो सकता है, नोजिया जैसा हो रह सकता है पेशेंट को, एंड रैसिस कि जो हाइपर सेंसिटिविटी समझो कि किसी को है तो वो पेशेंट को रैसिस डेवलप हो सकते हैं। कि यहाँ पे देख सकते हैं कैसे रैसिस पेशेंट को हो सकते हैं if they have a hyper sensitivity to the calcium channel blockers. तो ये थे उसके साइड इफ़ेक्ट्स। तो ये अच्छे से आपको याद रखने की ये भी आपको पता होना चाहिए कि जब पेशेंट काउंसलिंग आप करते हैं एज अ फार्मासिस्ट तो ये ज़रूर से आपको पता होना चाहिए कि या फिर एज अ मेडिकल स्टाफ आपको ये साइड इफ़ेक्ट्स ज़रूर से पता होने चाहिए of calcium channel blockers. So thank you friends for watching and attending this lecture. ज़रूर से लाइक करिए, वैल्यूएबल कमेंट्स करिए, वीडियो को शेयर करिए एंड चैनल को सब्सक्राइब करिए। ऑल्सो ज्वाइन करिए हमारे व्हाट्सएप ग्रुप्स को nine four two six one eight zero eight three six WhatsApp helpline number से एक्सेस करिए study material, test series, video lecture on app PHARMAROCKS। तो अगर आपके पास एंड्रॉयड फ़ोन है तो गूगल प्ले स्टोर पर से आपको डाउनलोड कर लीजिए, आईफोन है तो ऐप स्टोर पर से लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमने दे दी है। तो good luck and all the best.